अगर आपने इस वीडियो को स्किप किया तो आपका डेटा और आपका टाइम दोनों वेस्ट होंगे और मोड भी शायद वर्क ना करे। और गाइस अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हो तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप इस मोड को बड़े ही आसानी से बिना किसी दिक्कत के साथ खेल पाएंगे। So hey guys, welcome back to brand new video on the channel. मेरा नाम है हर्षवर्धन और आज की इस नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ G T A San Andreas Android के लिए God of War mod pack. Guys ये मोड पैक बहुत ही ज़्यादा शानदार है, जैसा कि अभी आप गेम प्ले में देख रहे हैं। गाइस इस मोड पैक में आपको क्या क्या मिलने वाला है तो ये सब जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरे एंड तक देखते रहना है। गाइस इस मोड पैक में आपको मिल जाएगा god of war का जो कैरेक्टर है क्रेटोस, आपको उसकी स्किन मिल जाएगी और आपको इसमें मिल जाएगी Dual Blades और आपको इसमें मिल जाएगी क्रेटोस की Powers और आपको मिलेगा इसमें ब्रांड New Animation. तो गाइस इतनी चीज़ें आपको इस मोड पैक में मिलने वाली हैं। और गाइस आपको इतनी सारी चीज़ें मिल जाएगी सिर्फ और सिर्फ तीन एमबी में।
सो
गाइस अगर आप god of war सीरीज के फैन हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस मोड को एक बार ज़रूर ट्राई करिए और आपको ये मोड कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और गाइस इस मोड को और भी ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं ओवरडोज इफेक्ट्स का। सो गाइस इस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था कि आप कैसे अपने G T A San Andreas में ओवरडोज इफेक्ट्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइस उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सो गाइस आपने इस मोड का गेम प्ले देख लिया है तो अब हम चलते हैं इसकी इंस्टॉलेशन की तरफ। उससे पहले गाइज अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और पास के बेल आइकन पर क्लिक करिए और ऑल के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, जिससे गाइज अगर मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। सो गाइज इस मोड को अपने गेम में इंस्टॉल करने के लिए आपके पास टोटल चार चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। पहली है मोड की फाइल, दूसरा है ZArchiver, third है G T A I M G tool और फोर्थ है Txd Tool. तो इन चारों का लिंक आपको मेरी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो गाइस मैंने आपको मेरी वेबसाइट का लिंक दिया है फाइल्स को डाउनलोड करने के लिए और मेरी वेबसाइट से फाइल्स एंड एप्लीकेशंस को कैसे डाउनलोड करते हैं इस टॉपिक पर मैंने अलग से एक सेपरेट वीडियो बना रखा है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप उस वीडियो को एक बार देख लीजिए, उसके बाद आप मेरी वेबसाइट से फाइल्स एंड एप्लीकेशंस को ईजिली डाउनलोड कर सकोगे। सो गाइस अब आपको ZArchiver application को ओपन कर देना है। सो गाइस ZArchiver application को ओपन कर देने के बाद अब गाइस आपको यहाँ पर मॉड की फाइल पर एक बार सिंपली क्लिक करना है। सेकंड ऑप्शन एक्सट्रैक्ट हेयर। अब गाइस आपसे यहाँ पर PSWORD मांगेगा तो गाइस आपको यहाँ पर PSWORD ध्यान से देख लेना है। बहुत से लोग PSWORD देखते नहीं है, फिर कमेंट में पूछते हैं कि भाई PSWORD क्या है, तो अब आप PSWORD यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए। उसके बाद आप गाइस इसका स्क्रीनशॉट भी अभी ले सकते हैं। उसके बाद गाइस आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है। फिर गाइस हमारे यहाँ पर फाइल बिना किसी दिक्कत के साथ एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। फिर आपको एक यहाँ पर फोल्डर मिलेगा God of War mod by HUNNY TECHNICALS. इस फोल्डर को यहाँ से ओपन करिए। इसके अंदर गाइस आपको कुछ फोल्डर्स मिलेंगे। तो गाइस सबसे टॉप पे जो फोल्डर है com dot Rockstar games dot G T S, इसको यहाँ से सिंपली कट कर दीजिए।
और अपनी डिवाइस मेमोरी के एंड्रॉयड और डेटा में ले जाकर इसको एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। गाइस हो सकता है कि जो इस मोड में कोई स्लीव स्क्रिप्ट है वो आप में पहले से इंस्टॉल हो, तो गाइस उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको यहाँ पर अप्लाई टू ऑल फाइल्स पर क्लिक करना है और ऐसे रिप्लेस कर देना है। अब गाइस आपको G T A I M G tool application को ओपन कर देना है। So guys G T A I M G tool application को ओपन कर देने के बाद आपको गाइस यहाँ पर ओपन I am जी के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपको अपने एंड्रॉयड के फोल्डर में जाना है। उसके बाद गाइस आपको जाना है डेटा फोल्डर में। अब गाइस आपको यहाँ पर com dot Rockstar games dot G T S A का फोल्डर ओपन करना है। अब गाइस आपको जाना है फाइल्स में टी ई एक्स डी बी। अब गाइस आपको यहाँ पर G T A three dot I M G को सेलेक्ट कर लेना है। अब गाइस जो भी लोग जी टी ए सैन एंड्रियास का लाइट वर्जन यूज़ कर रहे हैं उनको G T A three dot I M G easily मिल जाएगी, बट जो भी लोग जी टी ए सैन एंड्रियास का फुल वर्जन यूज़ कर रहे हैं उनमें से बहुत से लोगों को पता नहीं है कि G T A three dot I M G कैसे ले। तो मैंने इस टॉपिक पर अलग से वीडियो बना रखा है, तो मैं उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप उस वीडियो को एक बार देखकर G T A three dot I M G easily ले लीजिएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है। अब गाइस आपको यहाँ पर ऐड फाइल्स विद रिप्लेस, अब आपको इस पर क्लिक करना है। अब गाइस आपको यहाँ से सिंपली बैक आ जाना है। अब गाइस आपको उस फोल्डर में जाना है जहाँ पर आपने मॉड की फाइल को एक्सट्रैक्ट किया था। इसके अंदर गाइस आपको एक फोल्डर मिलेगा डी एफ एफ नेम से। गाइस आपको इसको ओपन करना है। इसके अंदर गाइस आपको दो डी एफ एफ फाइल्स मिलेगी, तो इनको आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर से गाइस आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से फिर से ऐड फाइल्स विद रिप्लेस, अब आपको फिर से इस पर क्लिक करना है। अब गाइस आपको यहाँ से बैक आना है। अब गाइस यहाँ पर जो सेकंड फोल्डर है replace to G T A three dot I M G, इसको ओपन करना है और इसके अंदर गाइस दो आपको I F P file मिलेगी गाइस, इनको भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पर फिर से थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से रीबिल्ड। रीबिल्ड कंप्लीट हो जाने के बाद गाइस अब आपको T X D tool application को ओपन कर देना है। T X D tool application को ओपन कर देने के बाद गाइस आपको यहाँ पर जो नीचे फाइल का आइकन है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से गाइस मैं आपको बैक आकर दिखा देता हूँ पूरा। अब गाइस आपको अपने एंड्रॉयड के फोल्डर में जाना है। अब गाइस आपको जाना है डेटा फोल्डर में। अब guys com dot Rockstar games dot G T S A folder, files, T E X D B. अब गाइस याद से आपको यहाँ पर G T A three dot T X T को सिलेक्ट कर लेना है। सो गाइस अभी आप देख सकते हो मेरी यहाँ पर G T A three dot T X T open हो चुकी है। अब गाइस आपको यहाँ पर सिंपली प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पर second option from T X D archives, और गाइस आपको यहाँ से आपने जिस फोल्डर में मोड को एक्सट्रैक्ट किया था आपको इसको ओपन करना है।
इसके अंदर गाइस आपको थर्ड फोल्डर मिलेगा टी एक्स डी नेम से, इसको ओपन करिए। इसके अंदर गाइस आपको दो टी एक्स डी फाइल्स मिलेगी, तो गाइस इनको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब गाइस आप यहाँ पर सेटिंग थोड़ी ध्यान से देख लीजिए। जस्ट ऐड से आपको कर देना है ओवरराइट, और यहाँ से correct capital letters in name से आपको ऑन कर देना है, और अनेबल कैम नेम से आपको टिक हटा देना है। अब गाइस यहाँ पर जो क्वालिटी है गाइस वो आप 512 रख लीजिए, जिससे आपकी G T three dot T X T का साइज़ नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो गाइस ये सारी सेटिंग्स कर देने के बाद अब गाइस आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है। गाइस हमारे यहाँ पर टेक्सचर्स इंपोर्ट होने में 9 से 10 मिनट लेंगे, तो ये हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। सो गाइस अभी हमारे यहाँ पर सारे टेक्सचर्स इंपोर्ट हो गए हैं। तो गाइस अब आप अपने गेम को ओपन करिए। सो गाइस अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपने गेम को स्टार्ट कर लिया है। तो गाइस मैं आपको सबसे पहले ये दिखा देता हूँ कि आप कैसे Kratos की स्किन ले सकते हैं। तो गाइस इसके लिए आपको अपना स्लीव मेन्यू ओपन करना है। अब गाइस आपको जाना है स्किन सेलेक्टर पर। उसके बाद गाइस यहाँ पर जो सेकंड स्किन है the truth, guys आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइस आपको यहाँ पर Kratos की स्किन मिल जाएगी। अब गाइस मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप कैसे Kratos के जो ब्लेड्स है वो आप कैसे ले सकते हैं। तो गाइस इसके लिए आपको फिर से अपने स्लीव मेन्यू ओपन करना है। अब गाइस आपको जाना है मेन्यू वेपन पर और इसको ओपन करना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर नीचे की साइड में एक वेपन मिलेगा कताना नाम से, गाइस आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस आपके पास Dual Blades भी आ जाएगी। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे इसकी Powers को आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसके लिए गाइस आपको फिर से अपना स्लीव मेन्यू ओपन करना है। अब गाइस यहाँ पर जो सेकंड स्लीव स्क्रिप्ट है ब्लेड ऑफ एथेना, गाइस आपको इसको एक्टिवेट कर देना है। इस पर क्लिक करके इसको एक्टिवेट कर देना है। अब गाइस आप यहाँ से जैसे ही बाहर आएंगे और गाइस यहाँ पर जो ये स्वॉर्ड का आइकन दिया है गाइस आप इस पर गाइस आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो गाइस ये यहाँ पर इसकी Powers यूज़ करना स्टार्ट कर देगा। सो गाइस अब आपको इसकी स्पीड को यहाँ पर कंट्रोल करने के लिए आपका गाइस जो एनालॉग बटन है गाइस आप इससे इसकी स्पीड को यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि गाइस मैं अभी यहाँ पर कर रहा हूँ, ये देखिए गाइस। सो गाइस अभी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आप कैसे यहाँ पर फ्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आपका जो यहाँ पर एनालॉग बटन है गाइस आपको यहाँ पर दो बार क्लिक करना है। उसके बाद गाइस ये कुछ इस तरह की पोजीशन में आ जाएगा। उसके बाद गाइस आपको अपना एनालॉग बटन यहाँ पर आगे की तरफ गाइस आपको करना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर फ्लाई होना शुरू हो गया है। और गाइस इसके अलावा आपको इसमें इसका एनिमेशन तो इंस्टॉल ही मिल जाएगा। सो गाइस मैंने आपको बता दिया है कि आप कैसे Kratos की स्किन ले सकते हैं और उसके वेपन्स ले सकते हैं। इसके अलावा गाइस मैंने आपको बता दिया है कि आप कैसे Kratos की Powers को यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस आप जैसे ही इस मोड को आगे आगे खेलते जाएंगे तो गाइस आप अपने आप समझ लेंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। गाइस प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करिए। गाइस मैं आपके लिए ऐसे ही जी टी एस के और भी अच्छे अच्छे मोड्स डेली लाता रहूँगा। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और इस मोड को एंजॉय करें। Bye bye.